प्रिय शिक्षार्थियों, नमस्कार। जैसा कि आप जानते हैं कि श्वासन की प्रक्रिया में अंतःश्वसन द्वारा वातावरणीय ऑक्सीजन को ग्रहण करते हैं, जो रुधिर द्वारा प्रत्येक कोशिका में पहुंचती है, जहां वह कोशिकीय या आंतरिक श्वसन में प्रयोग होती है, जिसके परिणाम स्वरूप कोशिका स्तर पर कार्बन डाइऑक्साइड उत्पन्न होती है। यह कार्बन डाइऑक्साइड पुनः रुधिर द्वारा फेफड़ों तक लाई जाती है और निश्वसन द्वारा शरीर से बाहर निष्कासित कर दी जाती है। आज के इस वीडियो में हम पढ़ेंगे। हमारे इस पाठ के अधिगम उद्देश्य निम्न प्रकार हैं। सर्वप्रथम वायु कूपिकाओं में गैसों का विनिमय का ज्ञान प्राप्त करना। दूसरा, रक्त के माध्यम से ऑक्सीजन व कार्बन डाइऑक्साइड गैसों का परिवहन समझना। तीसरा, शरीर में श्वसन का नियमन व उससे संबंधित अंगों का ज्ञान प्राप्त करना। चौथा, मानव शरीर के कुछ मुख्य श्वसन विकारों से परिचित होना। पांचवा, बाह्य श्वसन व आंतरिक श्वसन, श्वसन व दहन, श्वासन व श्वसन, श्वसन व प्रकाश संश्लेषण में भेदों की जानकारी प्राप्त करना। छठवां है गैसीय वियोजन वक्र व वायु कूपिकाओं की अनुप्रस्थ काट का रेखाचित्र बनाने का कौशल विकसित करना। हम जानते हैं कि अंतःश्वसन द्वारा ली गई ऑक्सीजन नासा मार्ग से श्वास नली, श्वास नली से श्वसनी, फिर श्वसनी से श्वसनिकाओं तक होती हुई फेफड़ों में उपस्थित वायु कूपिकाओं तक पहुंचती है। प्यारे बच्चों, जैसा कि आप देख रहे हैं कि वायु कूपिकाएं ऑक्सीजन के द्वारा भरी हुई हैं। दरअसल कूपिकाएं ही गैसों के विनिमय के लिए प्राथमिक स्थल होती हैं। इन गैसों का विनिमय रक्त और ऊतकों के बीच भी होता है। इन स्थलों पर ऑक्सीजन तथा कार्बन डाइऑक्साइड का विनिमय दाब अथवा सांद्रता प्रवणता के आधार पर सरल विसरण द्वारा होता है। गैसों की घुलनशीलता के साथ-साथ विसरण में सम्मिलित झिल्लियों की मोटाई भी विसरण की दर को प्रभावित करने वाले कुछ महत्वपूर्ण घटक हैं। गैसों के मिश्रण में किसी विशेष गैस के दाब की भागीदारी या मिश्रण में उस गैस के दाब को आंशिक दाब कहते हैं और उसे ऑक्सीजन तथा कार्बन डाइऑक्साइड के लिए क्रमशः PO2 तथा PCO2 द्वारा दर्शाते हैं। यहाँ P का आशय पार्शियल प्रेशर यानी आंशिक दाब से है। वायुमंडलीय वायु और दोनों विसरण स्थलों इन दोनों गैसों के आंशिक दाब इस तालिका में दर्शाए गए हैं।
सारणी में दिए गए आंकड़े स्पष्ट रूप से कूपिकाओं से रक्त और रक्त से ऊतकों में ऑक्सीजन के लिए सांद्रता प्रवणता का संकेत देते हैं। इसी प्रकार कार्बन डाइऑक्साइड के लिए विपरीत दिशा में प्रवणता दर्शाई गई है, अर्थात ऊतकों से रक्त और रक्त से कूपिकाओं की तरफ एक बार पुनः हम तालिका में दिए गए ऑक्सीजन व कार्बन डाइऑक्साइड के आंशिक दाब को श्वसन के दौरान विभिन्न स्थलों पर समझने का प्रयास करेंगे। जैसे हम देख रहे हैं कि तालिका की पहली पंक्ति में श्वसन में ली गई वातावरणीय वायु का दाब एक सौ उनसठ है, जो वायु कूपिका में पहुंचकर 104 mmHg रह जाता है। फिर ऑक्सीजन रक्त में घुलकर रक्त को ऑक्सीकृत बनाती है, तब इसका दाब पिचानवे mmHg हो जाता है, जो ऊतकों तक पहुंचकर मात्र 40 mmHg रह जाता है, जो अनाक्सीकृत रक्त के समान 40 mmHg होता है। इसी प्रकार कार्बन डाइऑक्साइड का दाब वातावरणीय वायु में दशमलव तीन mmHg होता है, वहीं वायु कूपिका में 40 mmHg। किंतु ऑक्सीकृत रक्त में 40 mmHg और ऊतक में 45 mmHg ऑक्सीजन की तुलना में ये ज़्यादा है, अर्थात अनाक्सीकृत रक्त में निहित दाब 45 mmHg के समान होता है। प्यारे बच्चों, हम देखते हैं कि यह चित्र जिसमें वायु कूपिका एवं शरीर ऊतकों के बीच गैसों का विनिमय जो ऑक्सीजन तथा कार्बन डाइऑक्साइड का रक्त के साथ वहन दर्शाता है, में हम देख रहे हैं कि वायु कूपिका में ऑक्सीजन का आंशिक दाब ज़्यादा होने के कारण ऑक्सीजन रुधिर में प्रवेश कर रही है। वहीं कार्बन डाइऑक्साइड का रक्त में आंशिक दाब वायु कूपिका के 40 mmHg से 5 mmHg ज़्यादा अर्थात 45 mmHg होने के कारण रक्त से वायु कूपिका में विसरित हो रही है या विसरण हो रहा है। इसी प्रकार कोशिकीय स्तर पर कार्बन डाइऑक्साइड का आंशिक दबाव 45 mmHg ऑक्सीजन के आंशिक दबाव 40 mmHg से ज़्यादा होने के कारण कार्बन डाइऑक्साइड रुधिर में मिश्रित हो रही है, जबकि ऑक्सीजन का आंशिक दबाव रक्त में ज़्यादा अर्थात पिचानवे mmHg होने के कारण ऊतकों में ऑक्सीजन के कम आंशिक दबाव यानी 40 mmHg के कारण विसरण हो रही है, विसरित हो रही है।
अब चूंकि कार्बन डाइऑक्साइड की घुलनशीलता ऑक्सीजन की घुलनशीलता से 20 से 25 गुना अधिक होती है, इसलिए विसरण झिल्लिका में से विसरित होने वाली कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा ऑक्सीजन की तुलना में बहुत अधिक होती है। यद्यपि विसरण झिल्लिका तीन स्तरों की बनी होती है, फिर भी इनकी कुल मोटाई एक मिलीमीटर से बहुत कम होती है। इसलिए ही हमारे शरीर में सभी कारक ऑक्सीजन के कूपिकाओं से ऊतकों और कार्बन डाइऑक्साइड के ऊतकों से कूपिकाओं में विसरण के लिए अनुकूल होते हैं। अब हम पढ़ेंगे कि गैसों का परिवहन रक्त के द्वारा हमारे शरीर के विभिन्न भागों में कैसे होता है। बच्चों, हम ये जानते हैं कि ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड के परिवहन का माध्यम रक्त है। लगभग सत्तानवे प्रतिशत ऑक्सीजन का परिवहन रक्त में लाल रक्त कणिकाओं द्वारा होता है। शेष तीन प्रतिशत ऑक्सीजन का परिवहन प्लाज्मा द्वारा घुल्य अवस्था में होता है। लगभग 20 से 25 प्रतिशत कार्बन डाइऑक्साइड का परिवहन लाल रक्त कणिकाओं द्वारा होता है। लगभग 70 प्रतिशत कार्बन डाइऑक्साइड बाइकार्बोनेट के रूप में अभिगमित होती है। लगभग 7 प्रतिशत कार्बन डाइऑक्साइड का प्लाज्मा द्वारा घुल्य अवस्था में परिवहन होता है। प्यारे बच्चों, अब हम ऑक्सीजन के परिवहन को समझने का प्रयास करते हैं। हम जानते हैं कि हीमोग्लोबिन लाल रक्त कणिकाओं में स्थित एक लाल रंग का लौह युक्त वर्णक है। हीमोग्लोबिन के साथ उत्क्रमणीय ढंग से बंधकर ऑक्सीजन ऑक्सी हीमोग्लोबिन का गठन करती है। प्रत्येक हीमोग्लोबिन अणु अधिकतम चार ऑक्सीजन अणुओं का वहन कर सकता है। हीमोग्लोबिन के साथ ऑक्सीजन का बंधना प्राथमिक तौर पर ऑक्सीजन के आंशिक दबाव से संबंधित है। कार्बन डाइऑक्साइड का आंशिक दबाव, हाइड्रोजन आयन सांद्रता, तापक्रम कुछ अन्य कारक हैं जो इस बंधन को बाधित कर सकते हैं। हीमोग्लोबिन की ऑक्सीजन से प्रतिशत संतृप्ति को ऑक्सीजन के आंशिक दाब के सापेक्ष आलेखित कर एक सिग्माब वक्र प्राप्त होता है, जिसे हम सिग्मॉइड कर्व भी कहते हैं। इस वक्र को वियोजन वक्र या डिसोसिएशन कर्व भी कहा जाता है, जो हीमोग्लोबिन से ऑक्सीजन बंधन को प्रभावित करने वाले कार्बन डाइऑक्साइड, हाइड्रोजन आयन सांद्रता आदि घटकों के अध्ययन में अत्यधिक सहायक होता है।
कूपिकाओं में जहां उच्च आंशिक दाब ऑक्सीजन, निम्न आंशिक दाब कार्बन डाइऑक्साइड, कम हाइड्रोजन आयन सांद्रता और निम्न तापक्रम होता है, वहां ऑक्सी हीमोग्लोबिन बनने के लिए ये सभी घटक अनुकूल साबित होते हैं, जबकि ऊतकों में निम्न आंशिक दाब ऑक्सीजन, उच्च हाइड्रोजन आयन सांद्रता और उच्च तापक्रम की स्थितियां ऑक्सी हीमोग्लोबिन से ऑक्सीजन के वियोजन के लिए अनुकूल होती हैं। इस प्रकार स्पष्ट है कि ऑक्सीजन हीमोग्लोबिन से फेफड़ों की सतह पर बनती है और ऊतकों में वियोजित हो जाती है। प्रत्येक 100 मिलीलीटर ऑक्सीजनित रक्त सामान्य शरीर की क्रियात्मक परिस्थितियों में ऊतकों को लगभग 5 मिलीलीटर ऑक्सीजन प्रदान करता है। अब हम पढ़ेंगे कार्बन डाइऑक्साइड का परिवहन। कार्बन डाइऑक्साइड हीमोग्लोबिन द्वारा कार्बोमीनो हीमोग्लोबिन लगभग 20 से 25 प्रतिशत कार्बन डाइऑक्साइड इस रूप में वहन की जाती है। यह बंधनीयता यानी बंधन कार्बन डाइऑक्साइड के आंशिक दाब से संबंधित होता है। ऑक्सीजन का आंशिक दाब इस बंधन को प्रभावित करने वाला एक मुख्य कारक है। ऊतकों में उच्च कार्बन डाइऑक्साइड का आंशिक दाब और निम्न ऑक्सीजन का आंशिक दाब होने से हीमोग्लोबिन का कार्बन डाइऑक्साइड से बंधन होता है। जबकि वायु कूपिका में जहां कार्बन डाइऑक्साइड का आंशिक दाब निम्न और ऑक्सीजन का उच्च होता है, कार्बोमीनो हीमोग्लोबिन से कार्बन डाइऑक्साइड का वियोजन होने लगता है, अर्थात ऊतकों में हीमोग्लोबिन से बंधित कार्बन डाइऑक्साइड कूपिका में मुक्त हो जाती है। एंजाइम कार्बोनिक एनहाइड्रेज की सांद्रता लाल रक्त कणिकाओं में उच्च और प्लाज्मा में अल्प होती है। कार्बनिक एनहाइड्रेज से निम्नलिखित प्रतिक्रिया दोनों दिशाओं में सुगम होती है। इसे हम इस स्लाइड के माध्यम से देख सकते हैं। ऊतकों में अपचय के कारण कार्बन डाइऑक्साइड का आंशिक दाब अधिक होने से कार्बन डाइऑक्साइड रक्त यानी लाल रक्त कणिकाएं और प्लाज्मा में विसरित होती है और HCO3 और H आयन बनाती है। कूपिका में कार्बन डाइऑक्साइड के आंशिक दाब कम होने से प्रक्रिया की दिशा विपरीत हो जाती है, जिससे कार्बन डाइऑक्साइड और जल बनते हैं। इस तरह बाइकार्बोनेट के रूप में ऊतकों के स्तर पर ग्रहित और कूपिका तक परिवहित कार्बन डाइऑक्साइड बाहर की तरफ पुनः कार्बन डाइऑक्साइड के रूप में मुक्त हो जाती है।
प्रति 100 मिलीलीटर अनाक्सीकृत रक्त द्वारा कूपिका में लगभग 4 मिलीलीटर कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा मुक्त होती है। अब हम मानव शरीर में श्वसन के नियमन के संबंध में पढ़ेंगे। श्वसन का नियमन। प्यारे बच्चों, मानव में अपने शरीर के ऊतकों की मांग के अनुरूप श्वसन की लय और संतुलन और स्थिरता को बनाए रखने की एक महत्वपूर्ण क्षमता है। यह नियमन तंत्रिका तंत्र द्वारा संपन्न होता है। मस्तिष्क के मेडुला क्षेत्र में एक विशिष्ट श्वसन लय केंद्र विद्यमान होता है, जो मुख्य रूप से श्वसन के नियमन के लिए उत्तरदायी है। मस्तिष्क के पॉन्स क्षेत्र में एक अन्य केंद्र स्थित होता है, जिसे श्वास प्रभावी अर्थात श्वास अनुचन केंद्र कहते हैं, जो श्वसन लय केंद्र के कार्यों को संयत कर सकता है, उनमें सुधार कर सकता है। इस केंद्र के तंत्रिका संकेत अंतः श्वसन की अवधि को कम कर सकते हैं और इस प्रकार श्वसन दर को परिवर्तित कर सकते हैं। लय केंद्र के पास एक रसोसंवेदी कीमोसेंसिटिव केंद्र लय केंद्र के लिए अतिसंवेदी होता है, जो कार्बन डाइऑक्साइड और हाइड्रोजन आयनों के लिए अतिसंवेदी होता है। इन पदार्थों की वृद्धि से यह केंद्र सक्रिय होकर श्वसन प्रक्रिया में आवश्यक समायोजन करता है, जिससे ये पदार्थ निष्कासित किए जा सकें। महाधमनी चाप और ग्रीवा धमनी से जुड़ी संवेदी संरचनाएं भी कार्बन डाइऑक्साइड और हाइड्रोजन आयन सांद्रता के परिवर्तन को पहचान सकते हैं तथा उपचारात्मक कार्रवाई हेतु लय केंद्र को आवश्यक संकेत दे सकते हैं। श्वसन लय के नियमन में ऑक्सीजन की भूमिका बहुत ही महत्वहीन है। प्यारे बच्चों, अब हम हमारे श्वसन से संबंधित विभिन्न प्रकार के विकारों अर्थात रेस्पिरेटरी डिसऑर्डर्स के बारे में पढ़ेंगे। हमारे शरीर में सबसे पहला रेस्पिरेटरी डिसऑर्डर या श्वसन संबंधी विकार है अस्थमा, जिसे हम दमा भी कहते हैं। इसमें श्वसनी और श्वसनिकाओं की शोध के कारण श्वसन के समय घरघराहट होती है तथा श्वास लेने में कठिनाई होती है। वहीं दूसरा श्वसनी शोध, जिसे हम ब्रोंकाइटिस भी कहते हैं, यह श्वसनी की शोध है, जिसके विशेष लक्षण श्वसनी में सूजन तथा जलन होना है। इसे ब्रोंकाइटिस भी कहते हैं। इससे लगातार खांसी बनी रहती है। तीसरा है वात स्फीति या इम्फाइसीमा। यह एक चिरकालिक रोग है। इसमें कूपिका भित्ति क्षतिग्रस्त हो जाती है, जिससे गैस विनिमय की सतह घट जाती है। धूम्रपान इसके मुख्य कारकों में से एक है।
चौथा श्वसन रोग है ऑक्यूपेशनल डिसऑर्डर या ऑक्यूपेशनल रेस्पिरेटरी डिसऑर्डर्स। कुछ उद्योगों में विशेषकर जहां पत्थर की घिसाई, पिसाई या तोड़ने का कार्य होता है, वहां इतने धूलकण निकलते हैं कि शरीर की सुरक्षा प्रणाली उन्हें पूरी तरह निष्प्रभावी नहीं कर पाती। दीर्घकालीन प्रभावन शोध उत्पन्न कर सकता है, जिससे रेशामयता अर्थात रेशीय ऊतकों की प्रचुरता होती है, जिसके फलस्वरूप फेफड़ों को गंभीर नुकसान हो जाता है। इन उद्योगों के श्रमिकों को सदैव कार्य करते समय मुखावरण का प्रयोग करना चाहिए। आइए अब हम श्वसन के कुछ अन्य जैविक व अजैविक प्रक्रियाओं से अंतर संबंध का अध्ययन करते हैं। सर्वप्रथम हम पढ़ेंगे कि बाह्य श्वसन और आंतरिक श्वसन में क्या अंतर है। आप जानते हैं, हमने पिछले सत्र में आपसे चर्चा की थी कि श्वासन व श्वसन दो भिन्न प्रक्रियाएं हैं। संक्षेप में हम यहाँ देखेंगे कि आंतरिक श्वसन बाह्य श्वसन से किस प्रकार भिन्न है। देखिए, बाह्य श्वसन की प्रक्रिया में ऑक्सीजन ग्रहण करना एवं कार्बन डाइऑक्साइड त्याग करना अर्थात श्वास लेना सम्मिलित है। यह क्रिया त्वचा एवं फेफड़ों में होती है। वहीं इंटरनल रेस्पिरेशन या आंतरिक श्वसन की क्रिया में ग्रहण की गई ऑक्सीजन से पचित एवं अवशोषित भोजन का ऑक्सीकरण होता है एवं ऊर्जा मुक्त होती है। यह क्रिया कोशिकाओं के अंदर संपन्न होती है। अब हम देखते हैं दूसरा भेद, जो भेद है श्वसन एवं जारण में। इसका अर्थ क्या हुआ? रेस्पिरेशन और कंबशन। यहाँ हम जानेंगे कि रेस्पिरेशन जो है वो कंबशन से, श्वसन जारण से किस प्रकार भिन्न है। श्वसन एक जैविक क्रिया है, कंबशन एक अजैविक क्रिया है। श्वसन एक मंद ऑक्सीकरण की प्रक्रिया है, वहीं कंबशन या जारण एक तीव्र ऑक्सीकरण की क्रिया है। इसमें संपूर्ण ऊर्जा ताप प्रकाश के रूप में विमुक्त हो जाता है, किंतु श्वसन में विमुक्त ऊर्जा एटीपी के रूप में संचित रहती है। इसमें ताप अपेक्षाकृत कम होता है, वहीं जारण में ताप बहुत अधिक होता है। अब हम श्वासोच्छ्वास तथा श्वसन में भेद जानने का प्रयास करेंगे। श्वासोच्छ्वास को हम ब्रीथिंग भी कहते हैं, जबकि श्वसन को रेस्पिरेशन कहते हैं। हम देखते हैं कि ये किस प्रकार भिन्न है। यह एक भौतिक क्रिया है जो कोशिकाओं के बाहर होती है। इसमें शरीर ऑक्सीजन का अंतःग्रहण करता है और कार्बन डाइऑक्साइड को छोड़ता है। इसमें ऊर्जा उत्पन्न नहीं होती, इसमें एंजाइम की भी आवश्यकता नहीं होती। किंतु श्वसन में आप देखेंगे कि श्वसन एक रासायनिक क्रिया है जो कि कोशिकाओं के भीतर संपन्न होती है। इसमें ग्लूकोज का जारण होता है और इसके फलस्वरूप कार्बन डाइऑक्साइड और ऊर्जा मुक्त होती है। इसमें विभिन्न प्रकार के एंजाइमों की आवश्यकता भी होती है। और हमारा अंतिम जो भेद है वह है श्वसन एवं प्रकाश संश्लेषण के मध्य। श्वसन में ग्लूकोज का अपचयन होकर कार्बन डाइऑक्साइड व जल बनता है तथा ऊर्जा मुक्त होती है। यह प्रक्रिया माइटोकॉन्ड्रिया में संपन्न होती है। वहीं पर प्रकाश संश्लेषण में हम देखते हैं कि यहाँ पर कार्बन डाइऑक्साइड और जल मिलकर ग्लूकोज का निर्माण करते हैं व इसमें ऊर्जा ली जाती है और यह प्रक्रिया क्लोरोप्लास्ट में पूर्ण होती है। इस प्रकार विभिन्न भेदों को जानने के बाद हम श्वसन को और भली भांति समझ गए होंगे, ऐसी हमारी आशा है। अंततः हम पाठ के इस भाग में पढ़े गए विभिन्न बिंदुओं को एक बार पुनरावलोकित करते हैं और देखते हैं कि हमने आज क्या सीखा। हमने आज सीखा कि गैसों के विनिमय के लिए कूपिकाएं प्राथमिक स्थल होती हैं, किंतु रक्त और ऊतकों के बीच भी गैसीय विनिमय होता है। हमने सीखा कि गैसीय विनिमय गैसों के दाब और सांद्रता के आधार पर सरल विसरण द्वारा होता है। वायु कूपिका में ऑक्सीजन व ऊतकों में कार्बन डाइऑक्साइड का आंशिक दाब ज़्यादा होता है। श्वसन गैसों का परिवहन एक लौह युक्त वर्णक हीमोग्लोबिन के द्वारा होता है। रक्त का प्लाज्मा भी श्वसन गैसों को स्थानांतरित करने में सहयोगी है। इसके अतिरिक्त कार्बन डाइऑक्साइड रक्त द्वारा बाइकार्बोनेट के रूप में भी स्थानांतरित होती है। श्वसन के नियमन के लिए मस्तिष्क के मेडुला और पोन्स भाग अति महत्वपूर्ण है। मानव श्वसन तंत्र में अनेक विकार होते हैं, जिनमें दमा, श्वसनी शोथ, एम्फाइसीमा व व्यावसायिक रोग प्रमुख हैं। अब हम कुछ प्रश्न अभ्यास के लिए आपको देंगे और आशा करेंगे कि आप उन्हें अपनी अभ्यास पुस्तिका में लिखेंगे और अपने शिक्षक से उनका मूल्यांकन कराएंगे। आज के अभ्यास का पहला प्रश्न है, मानव श्वसन तंत्र के किन्हीं तीन विकारों का उल्लेख कीजिए। दूसरा प्रश्न है, रक्त द्वारा कार्बन डाइऑक्साइड का परिवहन किस प्रकार होता है, वर्णन कीजिए। तीसरा, एक फुफ्फुसीय वाहिका की एक वायु कूपिका की अनुप्रस्थ काट का नामांकित और स्वच्छ चित्र बनाइए। अगला प्रश्न है, गैसों का विसरण केवल कूपिकीय क्षेत्र में ही क्यों होता है, इसका कारण स्पष्ट कीजिए।
अगला प्रश्न, श्वसन प्रकाश संश्लेषण, दहन व जारण किस प्रकार भिन्न है, किन्हीं दो कारणों को स्पष्ट कीजिए। अंतिम प्रश्न है, जैव क्षमता व ज्वारीय आयतन क्या है? प्रिय विद्यार्थियों, आज के पठन पाठन के उपरांत यह आवश्यक हो जाता है कि आप नियमित स्वाध्याय करते रहें ताकि उसके परिणाम स्वरूप आपको भी मनोवांछित परिणाम प्राप्त हो सकें। हम फिर मिलेंगे किसी और पाठ के किसी और उपविषय के साथ। तब तक के लिए आपको बहुत बहुत शुभाशीष। नमस्कार।